जय हिंद दोस्तों, आज अपने समझेंगे यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन मशीन कि रेफ्रिजरेशन जो मशीन होती है उसकी यूनिट क्या होती है, उसके बारे में आज अपने जानेंगे। तो उससे पहले अपने दो टर्म्स देखनी है, एक तो sensible heat और एक latent heat, कि sensible heat क्या होती है और latent heat क्या होती है। उसके बाद में हम समझेंगे कि इसकी यूनिट क्या होती है। ठीक है, तो आज अपने समझते हैं पहले sensible heat. Sensible heat sensible heat और latent heat. Latent heat. अब देखो sensible heat क्या होती है और latent heat क्या होती है। देखो, मान लिया कि हमारे पास जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाला पानी है जिसका temperature है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, और एक हमारे पास वाटर है जिसका temperature है मान लिया कि चालीस डिग्री सेंटीग्रेड। अब क्या करेंगे, इस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड वाला जो पानी है इसको हमें कन्वर्ट करना है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में, यानी इसका ताप हमें क्या करना है, कम करना है। तो देखो ये भी पानी है, ये भी क्या है, पानी है, और ये भी क्या है, पानी है। तो देखो यहां भी पानी, यहां भी पानी, तो फेज चेंज हो रही है? नहीं हो रही, यानी यहां पानी तो यहां भी पानी, लेकिन temperature क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। जब इसमें से हम हीट क्या करेंगे, बाहर निकालेंगे। हीट क्या कर रहे हैं, रिजेक्ट कर रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं, और इसमें से भी हीट, अब इसमें से हीट रिजेक्ट कर रहे हैं और उसके बाद बन रहा है हमारे पास जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाला पानी। पहले थी चालीस डिग्री सेंटीग्रेड और अब है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, यानी यहां जब हीट रिजेक्ट करी तो यहां हमने एक तरह से क्या किया, temperature कम किया, इसका हमने temperature कम किया और इसका temperature कम करके इसे बना दिया जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। जब इसका temperature कम किया और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में इसे कन्वर्ट किया तो पानी पानी ही रहा, यानी phase चेंज नहीं हुई, लेकिन temperature चेंज हो गया। तो यहां जो हीट रिजेक्ट किया है हमने, इसे हम बोलेंगे sensible heat, sensible heat, sensible heat. यानी sensible heat में क्या होता है कि कोई भी हमारे पास फ्लूइड है उसकी जो phase है वो चेंज नहीं होगी, लेकिन टेम्परेचर जो होता है वो राइज हो सकता है या कम हो सकता है, ठीक है। और उसके बाद आती है latent heat. अब latent heat में क्या होता है, इसका उल्टा, यानी temperature चेंज नहीं होगा लेकिन phase change हो जाएगी। अब देखो कैसे, यहां पानी था जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, अब मैंने क्या किया, यहां से हीट और ज्यादा निकाल दी, यहां से हीट और रिजेक्ट कर दी, हीट क्या कर दी, बाहर निकाल दी। तो ये जो ये जो पानी था इसकी बन गई यहाँ पे बर्फ, इस पानी की बन गई यहाँ पे बर्फ यानी आइस।
बर्फ यानी आइस। इस पानी की यहाँ बन गई बर्फ, यानी यहां से हीट जब मैंने निकाली तो यहाँ बन गई बर्फ, लेकिन इसका temperature कितना रहा, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। यहाँ इसका जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे ये पानी था, इसकी हीट और ज्यादा निकाल दी, लेकिन temperature तो क्या है, क्या रहा यहाँ सेम रहा, और वो बदल गई बर्फ में। तो ये देखो यहाँ पे पानी, यहाँ पे बर्फ, तो phase चेंज होगी, और यहाँ पे temperature जो था वही यहाँ पे है, तो इसे बोलते हैं latent heat. यानी latent heat को इंग्लिश में, हिंदी में बोलते हैं गुप्त उष्मा। गुप्त उष्मा यानी यहाँ पे उष्मा क्या है, एक तरह से गुप्त है। आपको पता चल रहा है कि ये हीट अपने बाहर निकाल रहे हैं, हीट यहाँ से रिजेक्ट कर रहे हैं, हीट बाहर निकाल रहे हैं, अपने को पता नहीं चल रहा कि हीट जा कहाँ रही है। तो यहाँ पे ये देखो, इसलिए इसका नाम रख दिया गुप्त, कि ये हीट गुप्त है, इसका पता नहीं चलता कि अपने को लगता है कि हीट निकाल रहे हैं तो temperature और कम होना चाहिए, लेकिन ये नहीं होता, temperature कम ना होके ये क्या आती है, अपनी phase चेंज कर लेती है। तो ये जो हीट बाहर निकाल रहे हैं ये phase चेंज होने में यूज होगी, ठीक है। तो यहां से हीट बाहर निकाली तो पानी से बन गई बर्फ और temperature रहा सेम, तो इसे बोलते हैं latent heat. अब देखो, अब हमने क्या किया, अब इसका उल्टा करते हैं। बर्फ थी, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड temperature था, मैंने इसको क्या कर दी, हीट दे दी। अब मैं इसको क्या कर रहा हूँ, हीट दे रहा हूँ। क्यों हीट इसको दे रहा हूँ? अब इसको हीट दूंगा तो बर्फ क्या करेगी, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे अपना पहले phase चेंज करेगी, phase चेंज करेगी, यहां से ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाले पानी में कन्वर्ट होगी, तो इसे बोलेंगे हम latent heat यानी गुप्त उष्मा। तो यहां से यहां तक आने के लिए, बर्फ को यहां से यहां तक आने के लिए इसकी कुछ ना कुछ गुप्त उष्मा होगी। अब क्या करेगा ये पानी, क्या करेगा, आगे कन्वर्ट होगा, तो पानी अब phase चेंज नहीं करेगा, पानी पानी भी ही रहेगा, लेकिन अपना temperature जो है वो राइज कर लेगा। मान लिया कि चालीस डिग्री कर लिया, तो इसे बोलेंगे हम sensible heat. यानी सीधा सा मतलब ये है कि जो sensible heat होती है उसमें temperature चेंज हो सकता है, लेकिन phase चेंज नहीं होती। Latent heat में क्या होता है, latent heat में temperature चेंज नहीं होता, temperature कांस्टेंट रहता है, और क्या चेंज होती है, phase चेंज होती है। यानी latent heat को बोलते हैं गुप्त उष्मा, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब अपने चलते हैं यूनिट ऑफ refrigeration machines. जो रेफ्रिजरेशन मशीन होती है उनकी यूनिट क्या होती है। आपने सुना होगा कि हम घर में फ्रिज लेके आते हैं तो उसकी क्षमता कितनी है, कितने टन है। टन नाम सुना होगा जरूर, सबने सुना होगा टन। एसी में भी होता है कि कितने टन की एसी है, एक टन की है, डेढ़ टन की है, दो टन की है। इस प्रकार से हमारी रेटिंग किस रेफ्रिजरेटर यानी जो फ्रिज होता है उसकी भी रेटिंग इस प्रकार से होती है। तो वो क्या है, वो टन जो है ये रेफ्रिजरेशन की यूनिट होती है। रेफ्रिजरेशन मशीन यानी एक तरह से फ्रिज की जो यूनिट होती है वो टन में होती है। तो अब वो किस क्या होता है टन, उसके बारे में अपने जानते हैं। देखो हम जानते हैं टन ऑफ रेफ्रिजरेशन, जो इसकी यूनिट है वो होती है टन ऑफ रेफ्रिजरेशन। अब देखते हैं कि टन ऑफ रेफ्रिजरेशन होता क्या है। तो देखो कि चौबीस घंटे में, कितने घंटे में, चौबीस घंटे में, चौबीस घंटों में चौबीस घंटों में हमारे पास मान लिया कि पानी है वो एक टन है, एक टन पानी, एक टन पानी है। एक टन पानी का मतलब हजार केजी, हजार केजी हमारे पास क्या है, वाटर, हमारे पास वाटर है। चौबीस घंटों में एक टन पानी जिसका temperature है जीरो डिग्री, जिसका temperature है जीरो डिग्री सेल्सियस, चौबीस घंटों में एक टन यानी हजार केजी पानी जिसका temperature कितना है जीरो डिग्री सेल्सियस, उसको कन्वर्ट करना है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली आइस में, यानी चौबीस घंटों के अंदर, यानी एक पूरे दिन और रात को मिला के चौबीस घंटे होते हैं, वो उस पूरे दिन में एक टन पानी यानी हजार केजी पानी को जिसका temperature कितना है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, उसे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली आइस में कन्वर्ट करना है। तो मैंने अभी आपको उदाहरण दिया था कि यहाँ पे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाला पानी था और यहाँ पे था अपने पास जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ थी। तो देखो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाला पानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ में बदलना है, इसका इसकी मात्रा हमने मान ली हजार केजी यानी एक टन, यानी एक टन, ठीक है। और इस एक टन पानी को बदलना है हमें बर्फ में। तो यहां पे क्या हुआ, देखो phase चेंज होगी, पानी से बनेगी बर्फ, लेकिन temperature चेंज नहीं होगा, तो ये हीट कौन सी हो जाएगी, latent heat, latent heat. तो देखो चौबीस घंटों में एक टन पानी, एक टन पानी को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ में बदलने के लिए कितनी उष्मा इससे हमें निकालनी पड़ेगी, ये जो पानी है इससे हम कितनी उष्मा रिजेक्ट कराएं, रिजेक्ट करवाएं कि हमें जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ मिल जाए, तो वो होती है टन ऑफ रेफ्रिजरेशन। यानी कितनी उष्मा हम निकालें, कितनी उष्मा निकालें कि हजार केजी पानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाला जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में वाली बर्फ में कन्वर्ट हो जाए, तो हमें कितनी उष्मा निकालनी पड़ेगी, उसे बोलते हैं ton of refrigeration, ton of refrigeration. अब हम देखेंगे कि वन टन ऑफ रेफ्रिजरेशन बराबर क्या होता है, वन I T R बराबर क्या होता है। यानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली बर्फ में बदलना है तो पानी से अपनी कितनी उष्मा निकाल लेंगे, या हम ये मान सकते हैं कि हजार केजी से कितनी उष्मा निकाल लेंगे, ये तो बहुत बड़ी क्वांटिटी हो जाएगी। तो अपने करेंगे कि एक केजी से हम कितनी निकाल सकते हैं, एक केजी से कितनी निकाल लेंगे कि वो बर्फ में कन्वर्ट हो जाए, तो एक केजी से निकाल लेंगे, उसे हजार से गुणा कर देंगे तो वो हजार केजी के लिए आ जाएगी। अब देखो एक केजी से कितनी उष्मा निकालते हैं और कितने टाइम में निकलेगी, ठीक है, और हजार केजी से कितनी उष्मा निकाल लेंगे वो भी उससे हमें पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब अपने आगे देखते हैं वन यानी वन टी आर के बराबर क्या होता है। अब देखो वन टी आर के बराबर क्या होता है। इससे पहले एक चीज देखो कि हमने देखा था कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाला पानी था और उसे बदल रहे थे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली आइस में, ठीक है। तो ये जो हीट थी ये थी latent heat, यानी पानी से बर्फ में बदलने के लिए हमें क्या चाहिए, latent heat, जो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ है और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ है। तो अब ये जो बर्फ की बर्फ की जो latent heat होती है वो कांस्टेंट होती है, वो मतलब एक कांस्टेंट है। तो कैसे देखो, latent heat ऑफ आइस उसे बोलते हैं, यानी आइस की गुप्त उष्मा, यानी किसी पानी को, यानी एक केजी पानी को, एक केजी पानी को जिसका temperature है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, उसे बदल रहे हैं हम आइस में, तो इसकी कुछ न कुछ latent heat होगी कि ये जीरो डिग्री है, ये जीरो डिग्री है, तो एक केजी को आइस में बदलने के लिए हमें कितनी उष्मा एक केजी पानी से बाहर निकालनी पड़ेगी कि वो आइस में कन्वर्ट हो जाए। तो वो जो होती है तो उसे बोलते हैं latent heat of ice. तो वो होती है कितनी, latent heat of ice कितनी होती है, वो होती है तीन सौ छत्तीस किलो जूल पर केजी। यानी एक केजी पानी ले लिया, एक किलो पानी ले लिया, उसमें से हम तीन सौ छत्तीस, जिसका एक किलो पानी लिया जिसका temperature था जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, उससे हमने तीन सौ छत्तीस किलो जूल उष्मा यदि बाहर निकाल दें तो वो बर्फ में कन्वर्ट होगी और पक्का होगी, ठीक है। इस प्रकार से हम किसका मान निकाल सकते हैं, ये तो एक केजी के लिए था, हमें तो निकालना एक टी आर के लिए, यानी एक टन ऑफ रेफ्रिजरेशन हजार केजी के लिए। तो देखो इसका मान कितना था, तीन सौ छत्तीस किलो जूल पर केजी, लेकिन हमें तो निकालना था हजार केजी के लिए, एक केजी के लिए इतना था, तो हजार केजी के लिए कितनी हो जाएगी, हजार के लिए केजी के लिए हो जाएगी इंटू हजार, तो ये होगी वन टी आर हजार केजी के लिए। लेकिन अब देखो ये जो इतना जो कुछ होगा ना वो होगा चौबीस घंटों में, इतनी उष्मा रिजेक्ट करनी पड़ेगी, इतनी उष्मा हमें निकालनी पड़ेगी, वो टाइम होगा चौबीस घंटा। चौबीस घंटों में हम इतनी उष्मा निकालते हैं। यदि चौबीस घंटे में इतनी उष्मा यदि हम बाहर निकालते हैं पानी से, तो हजार केजी पानी, हजार केजी पानी बर्फ में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अब अब अपने देखते हैं कि एक घंटे में हम कितनी निकाल सकते हैं, एक घंटे में हमें कितनी निकालनी पड़ेगी। तो एक घंटे में निकालने के लिए हम देंगे चौबीस से भाग, क्योंकि एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, तो चौबीस से भाग दे दिया, तो अब एक घंटे में इतनी उष्मा निकालनी पड़ेगी। अब हम देखते हैं कि मिनट में कितनी निकाल लेंगे, तो एक घंटे में होती है साठ मिनट, तो अब ये मिनट के हिसाब से आ गया कि इतनी किलो जूल पर मिनट उष्मा निकालनी होगी। अब हम देखते हैं सेकंड में, तो साठ से भाग और दे देंगे, एक मिनट में साठ सेकंड होती है। तो देखो अब ये I T R बराबर आ गया कि कितनी किलो जूल उष्मा पर सेकंड, यानी कितनी किलो जूल उष्मा हर सेकंड में निकालें कि हजार के जी पानी कन्वर्ट हो जाए आइस में।
ठीक है, अब आपने आगे देखते हैं। अब जब इसको हल करेंगे, वन टी आर को जब हल करेंगे इस पूरे को, तो ये इसका मान आ जाएगा three point five kilo joule per second, kilo joule per second. देखो किलो जूल पर केजी था, ये है किलो जूल पर केजी, ठीक। और ये था हमारे पास हजार केजी, हजार केजी, तो यहां मल्टीप्लाई कर दिया केजी का, बटा में था घंटा मिनट सेकंड, तो ये पूरा क्या हो गया, सेकंड हो गया। इसको घंटों में बदलने के लिए चौबीस लगाया था, मिनट में बदलने के लिए साठ लगाया था, और सेकंड में बदलने के लिए फिर साठ, तो ये पूरा हो गया सेकंड। सेकंड केजी से केजी कैंसिल, तो किलो जूल पर सेकंड। अब हम जानते हैं कि जूल पर सेकंड को हम लिख सकते हैं वाट, क्योंकि P बराबर W बट्टे T होता है। P यानी पावर, पावर पावर बराबर होता है वर्क यानी कार्य अपॉन में टाइम। कार्य की यूनिट होती है जूल और टाइम की यूनिट यूनिट होती है सेकंड। तो जूल पर सेकंड का मात्रक क्या होता है, what. Joule पर सेकंड को हम बोल सकते हैं वॉट, क्योंकि जो शक्ति का मात्रक होता है वो होता है वॉट. तो अब हमने इसको कन्वर्ट कर दिया वॉट में, तो यानी वन टी आर के बराबर क्या हो जाएगा, three point five kilo watt. ये होता है वन टी आर का मान। यानी एक सेकंड में मान लो कि हमारे पास हजार केजी पानी था, हजार केजी पानी था, उसको हमें बदलना है बर्फ में। हजार केजी पानी था, उसे बदलना है हमें बर्फ में। तो ये हजार केजी पानी जो है, इससे हमें हर सेकंड हर second three point five three point five kilo joule per second three point five kilo joule per second हमें उष्मा निकालनी होगी। यानी हर एक सेकंड में three point five kilo joule उष्मा पानी से निकालनी होगी, तभी हजार केजी पानी चौबीस घंटे में बर्फ बन पाएगा। तो ये होती है इसकी unit T R, ton of refrigeration. इसीलिए बोलते हैं कि हमारी एसी एक टन की थी, हमारी एसी दो टन की है, डेढ़ टन की है, हमारा फ्रिज इतने टन का है। फ्रिज जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्री में जो फ्रिज यूज होता है वो सौ से दो सौ टन तक यूज होते हैं, सौ टन का है, दो दो सौ टन का है, इस प्रकार से। तो इनकी जो यूनिट होती है ये टन में होती है, ठीक है। तो ये होता है I T R. ये अपने को याद रखना है कि एक I T R बराबर होता है three point five kilo watt, या फिर इसे बोल सकते हैं three point five kilo joule per second, यानी एक सेकंड में इतनी उष्मा पानी से बाहर निकालनी पड़ेगी हमें, ठीक है। अब अपने देखते हैं rating of refrigeration machine के बारे में कि रेफ्रिजरेशन मशीन की रेटिंग क्या होती है। अभी हमने देखा कि वन टी आर के बारे में, वन टी आर का मान था three point five kilo joule per K G, या फिर sorry per second, kilo joule per second, या फिर इसे लिख सकते हैं three point five kilo joule, sorry kilo joule नहीं किलो वाट, किलो वाट लिख सकते हैं। वन टी आर के बराबर था three point five kilo joule per second, यानी किसी भी, यानी एक तरह से पानी से, यानी एक जो हजार टन सॉरी एक टन यानी हजार के जी पानी था, उसकी बात कर रहे हैं कि हजार के जी पानी, हजार के जी पानी, हजार के जी पानी जिसका temperature है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाली थी आइस, इसमें हमें कन्वर्ट करना है तो हर सेकंड, प्रत्येक सेकंड तीन पॉइंट पांच किलो जूल ऊष्मा यदि हम पानी से बाहर निकालेंगे तो चौबीस घंटे में तो चौबीस घंटे में जो आइस है, चौबीस घंटे में जो आइस है वो बन जाएगी। तो ये था हमारा वन टी आर के बराबर। अब Rating of refrigeration देखते हैं। देखो Rating of refrigeration में क्या होता है, हमारा जो रेफ्रिजरेशन system है, यानी एक तरह से मान लो हमारा जो फ्रिज है उसे बोलते हैं रेफ्रिजरेशन system एक तरह से। तो रेफ्रिजरेटिंग जो सिस्टम है, जो हम जो किसी चीज को ठंडा करने के लिए काम आता है, तो उसकी क्षमता देखी जाती है कि वो किस क्षमता से, उसकी क्षमता कितनी है कि वो कितनी हीट जो जिस चीज को हमें ठंडा करना उससे बाहर फेंक देगा, उसकी क्षमता कितनी है, कितनी क्षमता है उसकी, कितने टन की क्षमता है या कितने किलोवाट की क्षमता है। तो उसका जो मात्रक होता है वो होता है किलोवाट, किलोवाट या फिर इसे लिख सकते हैं किलो जूल पर सेकेंड, कि उसकी कितनी क्षमता है। जो रेफ्रिजरेटिंग मशीन है हमारी, उसकी कितनी क्षमता है कि जिस चीज को हमें ठंडा करना है वहां से वो हीट को रिजेक्ट कर सके, हीट को खींच के बाहर निकाल सके, उसकी कितनी क्षमता है वो होती है रेटिंग, उससे दी जाती है रेटिंग, और उसका मात्रक होता है किलो जूल, किलो वाट या किलो जूल पर सेकेंड। जो अभी हमने वन टी आर किया था, वन टी आर किया था जिसका मान था थ्री पॉइंट फाइव किलोवाट, ये यही तो था, ये रेटिंग ही तो दर्शाता है कि इतनी उष्मा ये पर सेकंड फेंकेगा। जो ये रेफ्रिजरेशन है, रेफ्रिजरेशन जो हमारी मशीन है ये पर सेकंड three point five kilowatt उष्मा बाहर फेंकेगी। तो ये उसकी क्या दिखा रही है, रेटिंग दिखा रही है कि वो वन टी आर के बराबर हो जाएगा। उसकी जो रेटिंग है वो वन टन की, यानी कोई भी रेफ्रिजरेशन मशीन यदि थ्री पॉइंट फाइव किलोवाट उष्मा यदि बाहर फेंकेगी तो वो एक टन के बराबर होगी। उसका जो उसकी जो रेटिंग है वो एक टन बोलेंगे कि वो मशीन जो है हमारी एक टन की है, वो फ्रिज जो है एक टन का है, यानी एक टन का फ्रिज का मतलब है कि थ्री पॉइंट फाइव किलोवाट उष्मा को वो कहां फेंक देगा, बाहर फेंक देगा। I hope आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक जय हिंद।